Good morning all of you. तो बच्चों, हम पाठ पढ़ रहे थे बादल राग, ठीक है, जिसके कवि हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। और इसमें कवि आगे बात कहते हैं, अट्टालिका नहीं है रे आतंक भवन, सदा पंख पर ही होता जल विप्लव प्लावन। शूद्र प्रफुल्ल जलज से सदा छलकता नीर, रोक शोक में भी हंसता है शैशव का सुकुमार शरीर। कवि आगे बात कहते हैं कि वातावरण जो है, बादलों के बरसने से पूरा वातावरण वातावरण जो है परिवर्तित हो जाता है। उनके प्रभाव से प्रकृति में ही नहीं बल्कि सामाजिक संदर्भ में भी परिवर्तन आता है और उसी को चित्रित करते हुए कवि कहते हैं, अट्टालिका नहीं है रे आतंक भवन। आगे बात कवि कहते हैं कि क्रांति के आगमन से पूंजीपति वर्ग तो बुरी तरह हिल जाता है, क्योंकि इसमें उन्हें अपना विनाश दिखाई देता है। किसान मजदूर वर्ग क्रांति के आगमन से प्रसन्नचित हो जाता है, क्योंकि क्रांति का सर्वाधिक लाभ उन्हीं को पहुंचता है। कवि कहते हैं कि पूंजीपतियों के ऊंचे ऊंचे भवन गरीबों को आतंकित करने के केंद्र हैं, गरीबों को आतंकित करने का केंद्र है। इसमें रहने वाले गरीबों पर अत्याचार करते रहते हैं। भयंकर जल प्लावन कीचड़ पर ही होता है। और आगे यह भी बात कहते हैं कि वर्षा से जो बाढ़ आती है वह सदा कीचड़ से भरी पृथ्वी को ही डुबोती है। ठीक इसी तरह क्रांति रूपी जल विप्लव पाप पूर्ण जीवन जीने वाले पूंजीपति पूंजीपति और धनाढ्य वर्गों को ही अपने तेज बहाव में बहा कर ले जाता है। यही जल जब छोटे से कमल की पंखुड़ियों पर पड़ता है तो छोटा सा कमल और अधिक शोभा पाता है और भी अत्यधिक उसकी सुंदरता बढ़ जाता है। यहाँ पर कवि यह बात कहने का कहते हैं कि भा, यह भाव कहते हैं कि क्रांति का सुफल शोषित वर्ग को प्राप्त होता है। क्रांति का जो लाभ है वह शोषित वर्ग को प्राप्त होता है। और आगे बात कहते हैं कवि जो है, अंग अंग से लिपटे भी, अंग अंग से लिपटे भी आतंक अंग पर कांप रहे हैं, त्रस्त नयन मुख ढांप रहे ढांप रहे हैं। रुक जाओ। अंग अंग से लिपटे भी आतंक अंग पर कांप रहे हैं, धनी वज्र गर्जन से बादल त्रस्त नयन मुख ढांप रहे हैं। जीर्ण बाहु है शीर्ण शरीर, तुझे बुलाता कृषक अधि कृषक अधीर, ए विप्लव के वीर, चूस लिया है उसका सार, हाड़ मात्र ही है आधार, ए जीवन के पारावार। आगे कवि बात कहते हैं कि यहाँ पर इस पंक्ति के माध्यम से समाज के शोषक व शोषित वर्ग एवं उनके सुविधा विहीन जो निर्धन वर्ग का निर्धन वर्ग है उसका चित्रण करते हुए कवि कहते हैं कि पूंजीपतियों ने आर्थिक साधनों पर अपना एक एकाधिकार स्थापित कर रखा है। जो पूंजीपति वर्ग है वह आर्थिक साधनों पर अपना एकाधिकार स्थापित कर रखा है। उनके खजानों में अथाह धन जमा है, उनके तिजोरियों में, उनके खजानों में अथाह धन जमा है, फिर भी अधिक धन जमा करने की उनकी लालसा जो है, उनका लालच जो है कभी कम नहीं होता है। इन्हें अभी भी संतोष नहीं हुआ, इन्हें कभी भी संतोष नहीं होता है और ना ही अभी हुआ है। क्रांति की भीषण गर्जना सुनकर ये शोषक इतने भयभीत हो जाते हैं कि अपनी सुंदर स्त्रियों के आलिंगन पास में बंधे होने पर भी कांपते हैं। उनकी सुख शांति भंग हो जाती है और ऐसा प्रतीत होता है कि उन्होंने अपनी आंखें बंद कर ली है, अपनी आंखें मूंद ली है और मुख ढक लिया है। उन पर क्रांति का आतंक बुरी तरह छा गया है। उन पर क्रांति का आतंक जो है बुरी तरह छा गया है और बुरी तरह छा गया इस कारण से कवि आगे बात कहते हैं, क्रांतिकारी बादल देखो, किसान तुमको अधीर होकर बुला रहा है। किसान जो है तुम्हें अधीर होकर बुला रहा है। उसकी भुजाएं जर्जर और थकी हुई है और उसका शरीर जो है दुर्बल हो चुका है। उसने जिस समृद्धि और संपन्नता का संपन्नता का भाव अर्जन करने के लिए अपना पूरा जीवन, पूरा शक्ति लगा दिया, उसी शक्ति लगा दी थी, उसी समृद्धि ने उसके जीवन शक्ति को चूस लिया है। अर्थात पूंजीपतियों ने उसका शोषण करके उसकी कमाई पर अधिकार कर लिया है। अब वह केवल हड्डियों का ढांचा मात्र रह गया है। अब वह केवल हड्डियों का ढांचा मात्र रह गया है, उसका रक्त मांस सब नष्ट हो चुका है। हे बादल, तुम जीवनदायी जल के सागर हो। कवि आगे बात कहते हैं कि हे बादल, तुम जीवनदायी जल के सागर हो, तुम ही जल की वर्षा करके उसकी रक्षा कर सकते हो, तुम ही क्रांति का सृजन कर कर उसे इस शोषण से मुक्ति दिला सकते हो। तो इस प्रकार से बच्चों ये पाठ जो है आपका समाप्त हो गया। धन्यवाद।